दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में किसी भी स्टॉक आइटम में आप डिस्क्रिप्शन Set करना चाहते हैं तो किस तरह से करेंगे और इस डिस्क्रिप्शन को Print आउट में Show कराना चाहते हैं तो किस तरह से करेंगे। दोस्तों, आप किसी भी स्टॉक आइटम के लिए यदि डिस्क्रिप्शन Set करना चाहते हैं तो जब आप क्रिएट करने के लिए जाते हैं स्टॉक आइटम को, तब भी आप डिस्क्रिप्शन Set कर सकते हैं किसी भी स्टॉक आइटम के लिए। और कोई स्टॉक आइटम है उसको आपने क्रिएट कर रखा है और उसको लेकर कई सारी एंट्रीज भी कर रखी हैं और बाद में यदि आप उस स्टॉक आइटम में डिस्क्रिप्शन Set करना चाहते हैं तब भी कर सकते हैं, है ना। तो मैं यहाँ पर जाता हूँ अल्टर में, एक स्टॉक आइटम मैंने क्रिएट कर रखा है, अल्टर में गए और फिर हम गए यहाँ पर स्टॉक आइटम और ये स्टॉक आइटम को मैंने सेलेक्ट करके इस तरह से एंटर प्रेस कर दिया। अब ये स्टॉक आइटम पहले से क्रिएट कर रखा है मैंने, है ना। तो जिस तरह से आप अल्टर करके किसी भी स्टॉक आइटम में डिस्क्रिप्शन डालेंगे, उसी तरह से जब आप स्टॉक आइटम क्रिएट करने करने आएँगे तब भी इसी तरह से फॉर्म आपके सामने ओपन होकर आएगा, तब भी आप उसी तरह से स्टॉक आइटम में डिस्क्रिप्शन डालेंगे जिस तरह से कि मैं इस स्टॉक आइटम को अल्टर करके डाल रहा हूं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर F12 press करना है कीबोर्ड से। जैसे आप F12 press करेंगे कीबोर्ड से आप आ जाएंगे कॉन्फ़िगर में, और कॉन्फ़िगर में आने के बाद जनरल डिटेल्स के अंतर्गत दोस्तों आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा provide descriptions for stock item, इसको आपको यस कर देना है ना। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर जनरल डिटेल्स के अंतर्गत आकर provide description for stock items को यस किया और कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसको एक्सेप्ट कर लिया। जैसे ही मैंने ऐसा किया दोस्तों तो देखिए आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन का जो कॉलम है वो Show होने लगा। अब डिस्क्रिप्शन के कॉलम में आप कर्सर लेकर आइए और जो भी डिस्क्रिप्शन आपको डालना है इस जगह पर डाल सकते हैं। आप यहाँ पर अल्फाबेट डिस्क्रिप्शन भी डाल सकते हैं, न्यूमेरिकल डिस्क्रिप्शन भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर कुछ भी इसी तरह से डाल देता हूँ, अल्फाबेट भी डाल देता हूँ और इसके साथ ही साथ मैं यहाँ पर न्यूमेरिकल भी डाल देता हूँ आपको दिखाने के लिए, ठीक है ना। अब कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके मैंने इसको एक्सेप्ट कर लिया, डिस्क्रिप्शन मैंने Set करना था वो मैंने कर दिया, ठीक है ना। अब हम चलते हैं वाउचर Entry में। वाउचर Entry में आ गए, मान के चलते हैं हम सेल्स वाउचर में Entry करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर मैं सेल्स वाउचर की Entry करते समय ए स्टॉक आइटम को यहाँ पर लगा देता हूँ। लिस्ट ऑफ स्टॉक आइटम्स से मैंने ए स्टॉक आइटम को लिया जिस पर कि मैंने यहाँ पर क्या किया है, डिस्क्रिप्शन Set किया है। तो इसको सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया तो ए स्टॉक आइटम यहाँ पर आ गया, लेकिन डिस्क्रिप्शन हमको कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो हमने भले ही स्टॉक आइटम क्रिएट करते समय या स्टॉक आइटम अल्टर करते समय डिस्क्रिप्शन को Set तो कर दिया है, लेकिन उसको जब यहाँ पर Show कराना चाहते हैं तो यहाँ पर भी हमको एक सेटिंग करनी होगी। तो जब आप वाउचर Entry में हो F12 press करिए कीबोर्ड से। जब आप F12 press करेंगे कीबोर्ड से दोस्तों आप आ जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन में, और कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद जनरल डिटेल्स के अंतर्गत आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा provide additional description for stock item, इसको आप यस कर दीजिए। और यस करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन में आए, जनरल डिटेल्स में आए और यहाँ पर provide additional description for stock item को आपको यस करना है और कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसको एक्सेप्ट कर लेना है। अब जैसे ही दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पर ए स्टॉक आइटम को मैं जैसे ही लगाऊंगा यहाँ पर, है ना, तो ये देखिए डिस्क्रिप्शन का पॉपअप हमारे सामने आ गया। अब यहाँ पर बाय डिफॉल्ट वो डिस्क्रिप्शन आ रहा है जो कि हमने ए स्टॉक आइटम पर Set किया था, है ना।
इसके साथ ही साथ आप चाहें तो इसको चेंज भी कर सकते हैं, इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, या आप चाहें इसको बने रहने दें और दूसरा कोई आपको डिस्क्रिप्शन डालना तो भी डाल सकते हैं। अब आप जैसे एंटर प्रेस करेंगे कर्सर नीचे आ गया। अब यहाँ पर भी आपको कोई भी डिस्क्रिप्शन डालना है आप डाल सकते हैं, अल्फाबेट, न्यूमेरिकल कुछ भी यहाँ पर डाल सकते हैं। फिर एंटर प्रेस करेंगे, फिर आपको कोई और डालना है वो भी डाल सकते हैं ना। अब मैं क्या करूंगा, इसको और कोई मुझे डिस्क्रिप्शन नहीं डालना है, एंटर प्रेस करूंगा तो ये देखिए ए स्टॉक आइटम पर हमारे जो डिस्क्रिप्शन थे वो इस जगह पर अब शो होने लगे। एक तो वो डिस्क्रिप्शन था जो कि मैंने सेट कर रखा था ए स्टॉक आइटम पर, और एक वो था जो कि मैंने इसी जगह पर डाला था, ठीक है ना। तो दोनों ही डिस्क्रिप्शन हमारे इस जगह पर शो रहे हैं। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इस Entry को करूंगा तो क्वांटिटी के कॉलम में जितनी क्वांटिटी मैं सेल करने जा रहा हूँ डाल दिया मैंने, इस जगह पर डाला है ना। और इसके बाद मैंने यहाँ पर CGST और SGST का लेजर लगाया। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी स्टॉक आइटम में सेट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन, और जो आपने सेट कर रखा है उसको यहाँ पर मॉडिफाई भी कर सकते हैं, बदल भी सकते हैं, और आप चाहें तो जो सेट कर रखा है उसको बने रहने दें और दूसरा तीसरा कोई डिस्क्रिप्शन डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। इस तरह से मैंने इसको कर लिया एक्सेप्ट, ठीक है ना। अब इसी वाउचर Entry को मैं ओपन कर लेता हूं। अब बताता हूं कि यदि आपको इस डिस्क्रिप्शन को Show कराना है Print आउट में तो किस तरह से Show कराएंगे। इसके लिए ऊपर यहां पर Print का बटन, इस पर मैं कर दूंगा क्लिक। बाय डिफॉल्ट यहां पर करंट सिलेक्ट होकर आया, करंट ही सिलेक्ट रहने दूंगा, एंटर प्रेस कर दूंगा। आ गया इस जगह पर। अब मुझे यहाँ पर भी एक सेटिंग करनी होगी, तो कॉन्फ़िगर को सिलेक्ट करूंगा मैं और एंटर प्रेस कर दूंगा। हम आ गए दोस्तों Print कॉन्फ़िगरेशन में। जब Print कॉन्फ़िगरेशन में आप आ जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों वाउचर डिटेल्स के अंतर्गत आपको लिखा हुआ मिलेगा इस जगह पर show additional descriptions for stock items, इसको आपको यस करना है। यस करने के लिए आपको एंटर प्रेस कर देना। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर show additional description for stock item है, इसको मैंने यस कर दिया। और यस करने के बाद एस्केप की प्रेस करूंगा, एक बार और एस्केप की प्रेस करूंगा। अब प्रीव्यू को सिलेक्ट करके और मैं एंटर प्रेस कर दूंगा। इसको जूम करता हूं तो देखिए यहां पर ए स्टॉक आइटम पे जो मैंने डिस्क्रिप्शन सेट कर रखा था वो भी शो रहा है, दूसरा मैंने इसी जगह पर डाला था वो भी शो रहा है ना। तो इस तरह से आप Print आउट में डिस्क्रिप्शन को Show करा सकते हैं किसी भी स्टॉक आइटम के लिए, ठीक है ना। अब मैं आ जाता हूं बाहर। इसके अलावा एक तरीका और आपको बताता हूं। मान लीजिए कोई स्टॉक आइटम ऐसा है जिस पर कि आप सेट नहीं करते हैं डिस्क्रिप्शन, है ना, कभी कभार आपको जरूरत पड़ती है तो आप उस पर सेट नहीं करते, सेट करेंगे तो हर बार वो आएगा लिख कर, है ना, तो वो भी आप कर सकते हैं, है ना। इसका भी एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको दे देता हूँ। जैसे कि बी स्टॉक आइटम है हमारा, तो यहाँ पर मैंने बी स्टॉक आइटम को लिया। अब देखिए बी स्टॉक आइटम जो मैंने क्रिएट कर रखा था, है ना, यहाँ पर देखिए डिस्क्रिप्शन मैंने कुछ भी नहीं डाल रखा, कुछ भी डिस्क्रिप्शन सेट नहीं किया, फिर भी मैं इसमें डिस्क्रिप्शन डाल सकता हूं। देखिए जैसे ही मैंने बी स्टॉक आइटम यहां पर डाला, चूंकि F12 press करके हमने ये सेटिंग कर रखी थी कि provide additional description for stock item, इसलिए ये स्टॉक आइटम का पॉपअप आएगा। तो जैसे ही मैंने बी स्टॉक आइटम लगाया, इस पर मैंने कोई भी डिस्क्रिप्शन सेट नहीं कर रखा है, और जैसे ही एंटर प्रेस किया तो देखिए डिस्क्रिप्शन यहाँ पर पॉपअप आ गया और यहाँ पर कुछ भी डिस्क्रिप्शन नहीं आया है। तो आप यहाँ पर भी कुछ भी डिस्क्रिप्शन जो है वो डाल सकते हैं, अल्फाबेट न्यूमेरिकल, ठीक है ना। एंटर प्रेस करेंगे, फिर दूसरा कोई आप डालना चाहते हैं दूसरा भी डाल सकते हैं, है ना। ये स्थायी नहीं है, ये अस्थायी है, इस Entry में सिर्फ दिखेगा, है ना। तो ये मैंने दो डिस्क्रिप्शन डाल दिए, एंटर प्रेस किया, एक बार और एंटर प्रेस किया, मुझे कोई नहीं डालना डिस्क्रिप्शन, तो दोनों डिस्क्रिप्शन मेरे इस जगह पर शो होने लगे।
अब ये क्या होगा, हर बार नहीं आएंगे भी स्टॉक आइटम पर, क्योंकि इस पर मैंने सेट नहीं कर रखा है, यहीं पर डाल रहा हूँ। तो इस तरह भी आप कर सकते हैं, किसी भी स्टॉक आइटम पर आपको कभी कभार ही जरूरत पड़ती है कुछ डिस्क्रिप्शन डालने की, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। उस स्टॉक आइटम पर सेट मत कीजिए डिस्क्रिप्शन और कुछ भी डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पर डाल दीजिए, है ना। तो यहाँ पर भी मैं डाल, डाल देता हूँ इसको, ठीक है ना। और यहाँ पर CGST लगाता हूँ, SGST लगाता हूँ और इस तरह से मैंने इसको भी एक्सेप्ट करा लिया। अब देखिए ये भी मैं शो करा पाऊंगा, है ना। बी स्टॉक आइटम है जिस पर कि मैंने डिस्क्रिप्शन सेट नहीं कर रखा था, वाउचर एंट्री करते समय डिस्क्रिप्शन सेट किया और वो मुझे इस जगह पर दिखाई भी दे रहा है। इसको प्रिंट करना है तो प्रिंट पर गए और प्रिंट पर जाने के बाद करंट को सिलेक्ट रहने दिया और चूंकि कॉन्फ़िगर में मैं सेटिंग कर ही चुका हूं तो यहाँ पर कॉन्फ़िगर में देखिए ये so additional description for stock item yes है, एस्केप की प्रेस करूंगा, एक बार और एस्केप की प्रेस करूंगा, है ना। और इस जगह पर अब मैं जाऊंगा यहाँ पर प्रीव्यू देखने के लिए। जैसे प्रीव्यू देखने के लिए गया तो देखिए बी स्टॉक आइटम पर मैंने कुछ भी डिस्क्रिप्शन सेट नहीं किया था क्रिएट करते समय और ना ही अल्टर करके मैंने कोई भी स्टॉक आइटम पर सेट किया था डिस्क्रिप्शन। जब एंट्री कर रहे थे उसी समय मैंने डिस्क्रिप्शन सेट किया और उसको भी मैं यहाँ पर शो करा पा रहा हूँ, है ना। तो दोस्तों इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी स्टॉक आइटम पर उस स्टॉक आइटम को क्रिएट करते समय भी डिस्क्रिप्शन सेट कर सकते हैं। क्रिएट कर लिया है आपने, क्रिएट करने के बाद आप उस स्टॉक आइटम को लेकर कई सारी एंट्रीज भी कर चुके हैं, उसके बाद भी आप सेट करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन कर सकते हैं। और कोई स्टॉक आइटम ऐसा है जिस पर कि आपने कोई भी डिस्क्रिप्शन सेट नहीं किया है और फिर भी उसको डालना चाहते हैं, प्रिंट आउट में शो कराना चाहते हैं, तो वो भी आप किस तरह से करेंगे ये सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।